सौरभ जुड़ गए हमारे साथ। सौरभ कई सारे आरोप जो हैं वो आपके ऊपर शहजाद पूनावाला ने लगाए हैं और लगातार वो आरोप लगा रहे हैं। उधर जो प्लॉटिंग हो रही है, जिस तरह से अब खबर आ रही है कि ईडी शामिल हो गई है, आ, उसके बाद ऐसा लग रहा है कि सिसोदिया जी गिरफ्तारी हो सकती है। तो सौरभ क्या कहेंगे आप? और एक छोटी सी रिक्वेस्ट मेरी भी आपसे, आ, मैं आपको पूरा सम्मान दूंगा, मुझ पर नाराजगी मत जताइएगा।
हाँ।
सवाल मैं पूछूंगा, जवाब आप दीजिएगा और उम्मीद है कि चर्चा जी
जी। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मैं आ, भारतीय जनता पार्टी की एक चीज देखता हूं, ये आते ही सौ सवाल दागते हैं और इनके सौ के सौ सवालों के जवाब ये जो प्रवक्ता आपके यहाँ बैठे हैं, मैं इनके सवालों के जवाब कई चैनल्स पे दे चुका हूं। कई चैनल पे मुझे चैलेंज देके आए और चैलेंज हार गए। राजनीति छोड़ने तक का चैलेंज इन्होंने दिया और ये हार गए। उसके बावजूद भी जो है इनकी, आप इनकी कला मानिए कि वो उन्हीं सवालों को हर रोज दोहराते हैं। पहले कांग्रेस से हुआ करते थे और भारतीय जनता पार्टी को भर भर गालियां देते थे कि भारतीय जनता पार्टी जो है, जी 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 बताइए।
नहीं सौरभ देखिए, सौरभ देखिए, मैं आपको टोकना नहीं चाहता हूं। सौरभ जी, सौरभ जी देखिए, व्यक्तिगत होना आप आप दोनों के पास अपने अपने माध्यम है, आप दोनों ने भी खूब ट्वीट किए एक दूसरे के खिलाफ, वो आपका अपना प्लेटफॉर्म है।
एग्जैक्टली।
आप क्योंकि यहां पर बात बात जो है वो आप आपको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, शहजाद बीजेपी कर रहे हैं, तो स्पेसिफिक सवाल रखते हैं।
जी जी जी। आप एक एक सवाल, आप एक एक सवाल का मैं इनके जवाब देता हूं।
सवाल बड़ा सीधा है शहजाद, जी जी
अब आप मेरा जवाब सुनिएगा, क्योंकि आपके चैनल पे और आपके एंकर होते हुए जवाब नहीं दिए, तो मैं एक एक चीज का जवाब देता हूं।
जी जी जी।
इनका पहला सवाल है कि 144 करोड़ रुपए मनीष जी ने लाइसेंसीज के माफ किए, एक्साइज डिपार्टमेंट ने माफ किए। मैं इन्हें बताना चाहता हूं और इनसे पूछना चाहता हूं, मैं कई चैनल पे पूछ चुका हूं, क्या एमसीडी ने, भारतीय जनता पार्टी शासित एमसीडी ने टोल टैक्स लाइसेंसी के तिरासी करोड़ रुपए माफ नहीं किए कोरोना के लॉकडाउन के चलते? नहीं किए हो तो ये मना कर दें कि नहीं दिए। एमसीडी के टोल टैक्स का जो टेंडर है वो सात सौ पिचासी करोड़ का है एक साल का, उसके अंदर ये पिचासी करोड़ रुपए माफ कर देते हैं। एक्साइज का टेंडर एक साल का साढ़े नौ हजार करोड़ रुपए का है, उसके अंदर 145 करोड़ रुपए माफ होते हैं कोरोना के। तो क्या परसेंटेज हुई? एमसीडी ने जो माफ किए वो साढ़े नौ परसेंट वैल्यू ऑफ टेंडर माफ कर दिए कोरोना के नाम के, और एक्साइज डिपार्टमेंट ने जो माफ किए वो डेढ़ percent of the tender value माफ किए। कोरोना तो बराबर हुआ। टोल टैक्स वाले का कहना यह था कि जब कोरोना का लॉकडाउन लगा तो मेरे यहां से गाड़ियां नहीं गुजरी, तो मेरे पास टोल टैक्स कलेक्ट नहीं हुआ, मैं पैसा कहां से दूं?
सौरभ भारद्वाज जी, सौरभ भारद्वाज जी, देखिए आप आप दोनों क्योंकि वरिष्ठ प्रवक्ता हैं, आप दोनों आंकड़ों के जरिए बातें सामने रख रहे हैं, लेकिन एक बड़ा आसान सा सवाल जो जनता के मन में आता है वो ये आता है कि आ, इंडिया अगेंस्ट करप्शन से जब आप लोगों ने शुरुआत की तो आप लोग आरोप लगने के बाद इस्तीफे मांगते थे।
वेंडर्स का यह कहना था कि जब मैं बिल्कुल बता रहा वेंडर्स बिल्कुल जी आप पूछिए। जी जी जी
मौजूदा दौर में आपका एक मंत्री जेल में है, आ, दूसरे को लेकर यह आरोप लग रहे हैं, अभी भी आप लोग कह रहे हैं कट्टर ईमानदार है।
जी जी
यहीं पर बैठे हमारे साथ दिल्ली कांग्रेस के अध्यक्ष, उनकी नेता शीला दीक्षित जी को लेकर आप लोगों ने कितने आरोप लगाए, तो जो पैमाना उस वक्त सही था वो पैमाना आज गलत कैसे हो सकता है?
जी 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 मैं सवालों के जवाब दूं उसका कारण बता मैं आपको बताता हूं, हुआ ये आ, मिश्रा जी, 2014 के बाद भारतीय जनता पार्टी ने जिस जिस अपोजिशन के नेता के खिलाफ भ्रष्टाचार का कैंपेन चलाया, उसके ऊपर ईडी के नोटिस दिए, CBI से धमकवाया, उसको भारतीय जनता पार्टी के अंदर ज्वाइन करा के वो इन्वेस्टिगेशन खत्म कर दी।
ये दोहरा चरित्र क्यों आता है?
एग्जाम्पल देता हूं, हेमंत बिस्व शर्मा कांग्रेस के मंत्री थे, वो सबसे भ्रष्टाचारी थे असम के अंदर और पूरा कैंपेन बीजेपी का हेमंत बिस्वा शर्मा के वाटर स्कैम के खिलाफ था।
सौरभ जी, शायद आपने सर मेरा सवाल नहीं सुना सर।
अमेरिका के अंदर उनके खिलाफ चार्जशीट हुई, मगर जब वो भारतीय जनता पार्टी के अंदर आ गए तो वो मुख्यमंत्री बन गए, अब वो भ्रष्ट नहीं है। नारायण राणे के खिलाफ पूरा का पूरा कैंपेन चलाया भारतीय जनता पार्टी ने कि वो दुनिया के सबसे भ्रष्ट हैं, उनको ज्वाइन करा लिया।
नहीं नहीं सर, आपने शायद मेरा सवाल नहीं सुना। मैं तो बीजेपी की बात ही नहीं कर रहा सर, मैं तो आम आदमी पार्टी के पैमाने का जिक्र कर रहा हूं सर।
तो मैं यही बता रहा हूं, मैं आपको यही कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं, आज भारतीय जनता
मैं आपको इसीलिए इतना समय दे रहा हूं बाकी मेहमानों को रोककर, ताकि आप उस सवाल का जवाब दे दें।
आज भारतीय जनता पार्टी का पैमाना ये है कि कांग्रेस के नेताओं को, शिवसेना के नेताओं को, अन्य राजनीतिक दलों के नेताओं को डरा धमका के अपनी पार्टी में ज्वाइन कराना।
अरे सर, सौरभ भारद्वाज आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता हैं सर। देखिए अभी आप अभी आप शायद नाराज हो जाएंगे, मैं आपसे फिर से पूछ रहा हूं, दोबारा से क्वेश्चन बड़े प्यार से फ्रेम कर रहा हूं।
जी जी
सवाल फिर यही है, जो पैमाना आप लोगों ने सेट किया, जनता को आपने कट्टर ईमानदार छवि दिखाई, अब आप उस पैमाने से दाएं बाएं क्यों हो रहे हैं?
जी,
क्यों जो पैमाना शीला दीक्षित को लेकर या बाकी लोगों को लेकर आपका था, वो आपके मंत्री चाहे मनीष सिसोदिया हो या सत्येंद्र जैन हो, उनको लेकर आप लागू नहीं कर पा रहे हैं?
क्योंकि CBI और ईडी का इस, जी,
सीधा सवाल है, अगर ईमानदार हैं तो जांच होगी, निकल कर आएंगे, फिर से बना दीजिएगा।
क्यों? क्योंकि ईडी और CBI का इस्तेमाल आज अपोजिशन पार्टीज के नेताओं को टारगेट करके उनको बीजेपी में ज्वाइन कराना है और ऐसे कम से कम पांच, पांच जो है, पांच दर्जन एग्जाम्पल हमारे पास हैं।
ठीक है, 10 सेकंड से एक रिवर्ट दे दीजिए। मैं सौरभ एक बार बाकी, एक बार शहजाद में बाकी लोगों को शामिल कर लूं।